हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि आप अपने कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग कैसे करेंगे। तो हिंदी टाइपिंग करने के लिए सबसे पहले आप एम एस वर्ड जो है उसको ओपन करेंगे। ओपन करते ही वैसे मैंने एक चार्ट बना के दिया हुआ है आपके सामने, ये उसका चार्ट है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे ये है कि डी से क बनता है, एल से सौ बनता है, किस जिससे जो चीज़ बनती है वो सारा इसमें लिखा हुआ है। शिफ्ट और इसमें कुछ जैसे ये है, यहाँ पे क्यू आर डब्ल्यू इस ढंग से होता है। तो जैसे ऊपर फ है और नीचे छोटी ऊ की मात्रा है, तो यानी कि अगर सिंपली है तो वो अगर सिंपली टाइप करेंगे तो आपका छोटी ऊ की मात्रा बनेगी और फ फॉ लाने के लिए आपको शिफ्ट के साथ प्रेस करना पड़ेगा। तो ये जो ऊपर के वर्ड है ये विद शिफ्ट है। अगर शिफ्ट के साथ आप की कीबोर्ड की कीज़ को प्रेस करोगे तो ये ऊपर वाले आ जाएंगे, ठीक है। और अब विदाउट शिफ्ट करोगे तो ये नीचे वाले आएंगे। तो I hope कि इतना समझ में आया होगा कि अगर आप कोई भी की शिफ्ट के साथ प्रेस करेंगे तो क्या आएगा, ऊपर वाले जितने भी टॉप में लिखे हुए हैं, ऊपर जो लिखे हुए हैं वो विदा वो विद शिफ्ट आएंगे, ठीक है। और विदाउट शिफ्ट ये नीचे वाले आ जाएंगे, ठीक है। अब करते कैसे है टाइपिंग? आपको सबसे पहले टाइपिंग करने के लिए यहाँ पहले ज़रा मैं साइज़ बड़ा कर देता हूँ, इसका साइज़ चौबीस का ट्वेंटी फोर कर लेता हूँ, इतना तो सही है। अभी आपको पता होगा ये इंग्लिश में टाइप कर रहा है, ठीक है। तो हिंदी में टाइप करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा फॉन्ट पे, इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है। यहाँ टाइप करो के, के से ये कृतिदेव टेन आ गया। यहाँ पे आपका लिखा हुआ है, ये जो स्क्रीन है यहाँ पे कृतिदेव जी जीरो वन जीरो है, ये इसका कोड है, ये हिंदी फॉन्ट है। अब जैसे ही हम मैं कुछ भी टाइप करना चाहूँगा तो वो हिंदी में टाइप होगा। जैसे सपोज करो कि मैंने लिखा ये ए प्रेस करा, फिर एस प्रेस करा, फिर डी, फिर एफ, फिर जी, फिर सेमी कॉलम, फिर एल, फिर ये के, फिर जे, फिर एच। क्या क्या बन रहा है, ऊपर वाले लेंगे तो क्यू डब्लू डब्ल्यू ई आर टी, फिर पी, सॉरी ये वो है, पी ये है, ओ आई यू वाई, ठीक है। और नीचे की लाइन में जाता हूँ मैं Z X C V B M और एन। एक बार और समझ लो, ए ये विदाउट शिफ्ट है, ए एस डी एफ जी, ठीक है। फिर semi colon L K J H, फिर ऊपर की लाइन में जा रहा हूँ मैं Q W E R T, फिर ऊपर की लाइन में राइट हैंड से पी ओ आई यू वाई। हम नीचे की लाइन में Z X C V B और नीचे की लाइन में राइट हैंड से एम और एन। अब इन्हीं वर्डिंग को मैं अगर शिफ्ट के साथ दबाऊंगा तो क्या होता है, जैसे मैं क्यू दबा रहा हूँ शिफ्ट के साथ तो एफ बन रहा है, डब्लू दबा रहा हूँ तो चंद्र बिंदु बन रहा है ऊपर से, ठीक है। तो ये है, अगर आपको किसी इस चीज़ में कोई डाउट होती है, ठीक है, तो आप इंसर्ट में जाएंगे, यहाँ सिंबल दिए हुए हैं, ठीक है, सिंबल्स दिए हुए हैं, मोर सिंबल्स हैं इसमें। मोर सिंबल्स में जैसे मुझे नहीं पता ये रू किससे बनता है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ इसका शॉर्टकट कीज आ जाएगी। जैसे री किससे बनता है तो इसकी शॉर्टकट कीज यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। ए किससे बनता है, शॉर्टकट कीज और कैरेक्टर कोड इसका यहाँ पे आ जाएगा। तो इससे आपको बस मुझे इसमें इतना ही कराना था, बाकी ये टेबल अच्छे से देख लो, ये जो मैंने बना के रखी हुई है, और आप बस टाइपिंग करना शुरू कीजिए। और टाइपिंग करने का यही तरीका, आप एवरीडे आप आधा घंटा कोई भी हिंदी का न्यूज़पेपर लेके उसमें से टाइप करते रहो। जैसे जैसे आप टाइप करते रहो, रहोगे आपकी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। तो इस वीडियो में मुझे आपको इतना ही बताना था कि कैसे हम हिंदी टाइपिंग करते हैं। Thanks for watching, thanks a lot, good bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।